ये जो आप चाह रहे हैं कि बिहार का माहौल बिगड़ जाए, ये बिहार में माहौल नहीं बिगड़ने दिया जाएगा। तेजस्वी यादव अंगुलीमाल डाकू से वाल्मीकि बनने की ओर अग्रसर है। निश्चिंत रहिए, इस प्रकार की घटना का अंजाम देने वाले और इस प्रकार के मानसिकता वाले जो भी लोग हैं उनको सख्त सजा मिलने वाली है। कि प्रशासन के लोग किसी के दबाव में ना आए, चाहे कोई व्यक्ति हो, उसके जड़ तक पहुंचिए और कोई बड़ा से बड़ा भी पैरवीकार अगर कोई हो, किसी की चिंता न करते हुए सख्त सजा दीजिए। इस प्रकार के आपराधिक मानसिकता वाले लोगों के उस मानसिकता को कुचलना पड़ेगा। ये भी डिप्टी सीएम थे, पता है ना इनको ढाई साल की सरकार में क्या क्या हो रहा था।
नौकरी मिली।
बालू माफिया मनेर में महिला अधिकारियों को खदेड़ खदेड़ के मारा, जो भी व्यक्ति हो उसको पकड़ के सख्त सजा मिलनी चाहिए। अब राष्ट्रीय जनता दल भी अपराध पर बोलने लगे, जिस पार्टी की बुनियाद ही अपराध भ्रष्टाचार पर हो।
औरंगाबाद के श्रेया 16 साल की एक लड़की जो सुबह कोचिंग के लिए निकलती है लेकिन वापस घर लौट नहीं पाती है और खबर आता है कि उनकी मौत हो चुकी है। और देखिए इसके बाद लगातार पुलिस तफ्तीश में जुटी है, कई बड़े राजनेता लगातार पहुंचने शुरू हो गए हैं, परिवार का ढांढस बता रहे हैं और ऐसे में अब इस पर राजनीति भी शुरू हो चुकी है। लगातार मामला तुल पकड़ता जा रहा है, कई बड़े राजनेता लगातार पहुंच रहे हैं। हालांकि राष्ट्रीय जनता दल का कहना है कि लगातार अपराध जो है वह बढ़ता जा रहा है और दूसरी ओर औरंगाबाद में कहीं ना कहीं एक बड़ा हादसा हुआ है। किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी देखती है?
देखिए, जो घटना औरंगाबाद में हुआ है काफ़ी दुखद है और काफ़ी दर्दनाक है। इस घटना को जिसने भी अंजाम दिया है, प्रशासन तो लगी है, कौन-कौन लोग इसमें शामिल हैं, सख्त सजा मिलेगी। जब निश्चिंत रहिए, इस प्रकार की घटना का अंजाम देने वाले और इस प्रकार के मानसिकता वाले जो भी लोग हैं उनको सख्त सजा मिलने वाली है। ये ये बिल्कुल निर्मम हत्या है।
अब तक तीन हम्म, हम्म।
और अगर कुछ लोग चाह रहे हैं कि सरकार के माहौल को बिगाड़ दें, बिहार के माहौल को बिगाड़ने का प्रयास कर रहे हैं, बिहार के माहौल को बिगाड़ने नहीं दिया जाएगा। सरकार सख्ती से निपटेगी और इस प्रकार के आपराधिक मानसिकता वाले लोगों के उस मानसिकता को कुचलना पड़ेगा और यह सरकार करेगी। अभी तो चुनाव खत्म हुआ है और सरकार अपना काम शुरू कर दिया है। प्रशासन में जो लग, जो प्रशासनिक अधिकारी हैं जो चुनाव में लगे थे, सभी अब इस काम में लग गए हैं। हाँ,
राष्ट्रीय जनता दल का कहना है कि दो दो प्रदेश में उप मुख्यमंत्री हैं, प्रदेश उनसे नहीं संभल पा रहा है।
अब राष्ट्रीय जनता दल भी अपराध पर बोलने लगे। जिस पार्टी की बुनियाद ही अपराध भ्रष्टाचार पर हो, जिस पार्टी के सुप्रीमो का पूरा परिवार अपराध और भ्रष्टाचार में के दलदल में हो, जिस पार्टी में जितने भी लगभग एमएलए वो सब आपराधिक प्रवृत्ति के हो, राष्ट्रीय जनता दल भी अगर इन विषयों पर बोल रहे हैं तो, तो हमको तो लग रहा है कि तेजस्वी यादव अंगुलीमाल डाकू से वाल्मीकि बनने की ओर अग्रसर हैं।
बात औरंगाबाद
अच्छी अच्छी बातें करना, अपराध नहीं होना, दो दो डिप्टी सीएम है, अपराध क्यों हो रहा है, ये भी डिप्टी सीएम थे, पता है ना इनको ढाई साल की सरकार में क्या क्या हो रहा था।
नौकरी मिली,
बालू माफिया मनेर में महिला अधिकारियों को खदेड़ खदेड़ के मारा, छपरा वैशाली में सिपाही को खदेड़ के अपराधियों ने मारा, जमुई में मुंगेर में प्रशासन के जो दरोगा हैं उनको ट्रैक्टर से कुचलने का काम किया, इन्हीं की सरकार थी। उस समय नहीं बोल रहे थे कुछ। तेजस्वी यादव जी राजनीति करने के लिए, केवल माहौल बिगाड़ने के लिए या अपना माहौल बनाने के लिए केवल बयानबाजी नहीं करें। आपको पता है कौन लोग ये सब काम कर रहे हैं, ये पूरी तरह से पता है, लेकिन उन लोगों पर सख्ती से निपटने वाली है सरकार। ये जो आप चाह रहे हैं कि बिहार का माहौल बिगड़ जाए, ये बिहार में माहौल नहीं बिगड़ने दिया जाएगा और किसी का चलने वाला नहीं है। सरकार अपना काम शुरू कर दिया है।
श्रेया के परिवार का कहना है कि किसी तरह से मामले में लीपा पोती नहीं होना चाहिए, जो भी दोषी हैं उन्हें सख्त से सख्त सजा मिलनी चाहिए।
ये तो हम लोग भी चाह रहे हैं कि प्रशासन के लोग किसी के दबाव में ना आए, चाहे कोई व्यक्ति हो, उसके जड़ तक पहुंचे और कोई बड़ा से बड़ा भी पैरवीकार अगर कोई हो, किसी की चिंता न करते हुए सख्त सजा दीजिए, उसको जेल के सलाखों में डालकर सख्त सजा दी जाए कि आइंदा किसी के बहू बेटी बहन के साथ इस प्रकार की घटना न हो, बिहार में इस प्रकार की घटना की पुनरावृत्ति न हो, ये हम लोग भी चाहते हैं। प्रशासन को पूरी खुली छूट है, हम लोग भी पार्टी की ओर से भी हम लोग कह रहे हैं, हम लोग कोई हस्तक्षेप नहीं करने वाले हैं। जो भी व्यक्ति हो उसको पकड़ के सख्त सजा मिलनी चाहिए।
अब तक तीन लोगों की गिरफ्तारी है।
बिल्कुल गिरफ्तारी हुई है, लेकिन जो व्यक्ति जो इस सरगना है, जो ये गलत करता है, उसको पकड़कर सख्त सजा मिलनी चाहिए, ये हम लोग भी चाहते हैं।
चलिए, हमारे साथ भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता थे, सीधे तौर पर यह कहते नजर आ रहे हैं कि सख्त से सख्त सजा मिलनी चाहिए, जो भी इसके कहीं ना कहीं अपराधी हैं, जो इसमें संलिप्त हैं, उन पर कहते नजर आ रहे हैं। तो देखिए, बड़ी बात कहा जा रहा है। हालांकि देखना होगा कि क्या कुछ निकल कर सामने आता है। तब तक के तमाम हर अपडेट को देखते रहने के लिए The India Top देखते रहें। धन्यवाद।